प्रिय विद्यार्थियों, YouTube के इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है। बहुत बहुत नमस्कार आप सभी को। पिछले वीडियो में हमने घसी घसोश्च इस सूत्र तक अध्ययन किया और हरियोह षष्ठी और सप्तमी द्विवचन में हरियोह रूप बनता है, इसकी सिद्धि भी मैंने आपको बताई है। अब आज हम हरिणाम षष्ठी बहुवचन का रूप इसकी सिद्धि करेंगे। सबसे पहले जिस प्रकार से मैं इस वीडियो में बोलती हूँ उसी क्रम से आपको सिद्धि करनी है, क्योंकि पुस्तक में कहीं कहीं क्रम सही नहीं दे रखा है, तो कृपया आप जो मैं बोलती हूँ उसी प्रकार सिद्धि का क्रम रखेंगे। किसी भी शब्द की सिद्धि का क्रम है तो जैसे हरिणाम, हरिणाम यानी षष्ठी बहुवचन का है, बहुत से हरि काके की है ना, बहुत से हरि का, जैसे इसका अर्थ हो गया, या तीन हरि का, ठीक है। और बहुवचन का रूप है, षष्ठी बहुवचन का रूप है। तो हम सिद्धि प्रारंभ कर रहे हैं। सबसे पहले हरि शब्द की अर्थवत धातुर प्रत्यय प्रातिपदिकम सूत्र से प्रातिपदिक संज्ञा। दूसरा सूत्र है सौजस समोट करके बिंदी लगा दीजिए आप। सौजस समोट सूत्र द्वारा हरि शब्द से परे सु आदि 21 प्रत्ययों की प्राप्ति। तीसरा सूत्र है चूंकि हरिणाम बहुवचन का रूप है इसलिए बहुषु बहुवचनम सूत्र द्वारा बहुत्व की विवक्षा में षष्ठी बहुवचन का आम प्रत्यय लगाने पर हरि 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 प्लस आम रूप बनता है। तब स्वरूपाणाम एक शेष एक विभक्तौ सूत्र द्वारा दो हरि शब्दों का लोप होने पर हरि प्लस आम रूप रहता है। तत्पश्चात यस्मात् प्रत्यय विधिस्तदादि प्रत्यय अंगम, इसको आप है ना यस्मात् प्रत्यय करके बिंदी लगाकर भी लिख सकते हैं। इससे आप कर दीजिए यस्मात् प्रत्यय सूत्र द्वारा हरि की अंग संज्ञा। तत्पश्चात रस्व नद्यापो नुट सूत्र के द्वारा रसवांत अंग हरि से परे आम को नुट आगम प्राप्त होता है। और इसी में आप लिख दीजिए नुट में टकार की हलंत्यम से इत संज्ञा होकर उसका लोप हो जाता है और उकार उच्चारणार्थ है, उच्चारण के लिए आया हुआ है, और नकार शेष रहता है, अर्थात हलंत न शेष रहता है। इसके बाद आएगा आद्यंतौ टकितौ सूत्र के द्वारा यह नकार आम से पहले आता है। तो इस प्रकार हरि न आम यह रूप बनता है। तत्पश्चात नामी सूत्र के द्वारा हरि के इकार को दीर्घ इकार, ई में बड़ी ई आएगा, दीर्घ इकार करने पर हरि में बड़ी ई की मात्रा हो जाएगी, हरि न में आम मिल गया, न हलंत है, आ मिला तो नाम बन गया, तो हरि नाम रूप बनता है। तब अटकुप वांगनुम व्यवायपी सूत्र के द्वारा नकार को नकार, हरि नाम में जो न आया है उस न को न करना है। नकार को नकार करने पर हरि न का आप न कर दीजिए या सीधा भी लिख सकते हैं हरि नाम, बराबर हरिनाम रूप सिद्ध होता है। इस प्रकार से हरिनाम शब्द की हमें सिद्धि लिखनी है। यहाँ जो जो भी सूत्र आए मैं कई बार इनका अर्थ आपको बता चुकी हूँ। अब अगला सूत्र आप देखिए, अच्गेह। अच्गेह सूत्र के द्वारा सप्तमी एक वचन का हरो रूप सिद्ध होता है, क्योंकि षष्ठी द्विवचन में भी हरिओ बनता है। अब सप्तमी एक वचन में हरौ, तो सप्तमी एक वचन में हरो रूप में बनाना है, इसका अर्थ है हरि में। सबसे पहले हरि की प्रातिपदिक संज्ञा करेंगे। अर्थवत धातु प्रत्यय प्रातिपदिकम से हरि की प्रातिपदिक संज्ञा शौचत समोट सूत्र द्वारा हरि से परे सु आदि इक्कीस प्रत्यय प्राप्त होते हैं। द्वैकयोर द्विवचने वचने सूत्र द्वारा एकत्व की विवक्षा में सप्तमी एक वचन का घी प्रत्यय लगाने पर हरि प्लस घी रूप बनता है। ल शक्व तद्धिते सूत्र द्वारा घी के गकार की, सीधा ही लिख सकते हैं, गकार की इत संज्ञा, ग अंग वाला ही लिखना है जो घी में आया है, गकार की इत संज्ञा और तस्य लोप से उसका लोप होकर हरि प्लस ई रूप बनता है। तब घेर गीति सूत्र हमने पहले पढ़ा है, तो घेर गीति सूत्र से घी संज्ञक हरि को गुण आदेश प्राप्त होता है, किंतु अग्रिम सूत्र से उसका निषेध हो जाता है। घेर गीति सूत्र केवल समझने के लिए बता रही हूँ, इसलिए लागू होगा कि क्योंकि एक तो हरि जो है वो घी संज्ञक है, है ना, और घी संज्ञक के बाद घी जो है वो गित सुप है, गकार की इसमें संज्ञा हुई है, तो इसलिए यहाँ हरि के इकार को गुण प्राप्त होता है, गुणादेश प्राप्त होता है, किंतु अग्रिम सूत्र से उसका बाद हो जाता है। और अग्रिम सूत्र है अच्गेह। ये सूत्र जो इस पुस्तक में दिए हुए, ये आपके सूत्र की साधारण व्याख्या आती है, इसीलिए इसका अर्थ भी बता रही हूँ। जैसा इसमें उदाहरण लिखा गया वैसे ही आपको लिखना है। अच्गेह सूत्र का अर्थ देखिए, रस्व इकार तथा उकार से परे घी को औत तथा घी संज्ञक को आकार आदेश होता है। घी के स्थान पर औत होता है और औत में से औ शेष रहता है, क्योंकि औत के तकार की हलंत्यम से संज्ञा होकर उसका लोप हो जाता है। तो आप केवल ब्रैकेट में औत के आगे औ लिख दीजिए। तो रस्व इकार और उकार से परे घी को औत ब्रैकेट में औ कर दें आप, तथा घी संज्ञक को आकार आदेश होता है। जैसे हम उदाहरण लिखेंगे, हरि प्लस ई, यहाँ घी लिखा हुआ है, आप ई लिख दीजिए क्योंकि पहले ही हम कर चुके हैं गकार की संज्ञा। तो जैसे हरि प्लस ई ब्रैकेट में लिखिए घी अवस्था में, हम देखते हैं कि हरि की शेषोज्ञ सखी से घी संज्ञा हुई है। यहाँ सूत्र को देना आवश्यक नहीं है जब हम अच घे की व्याख्या कर रहे हैं। तो अब मैं जो बोल रही हूँ वह आपको लिखना है, जैसे हरि प्लस ई ब्रैकेट में घी, यहाँ हरि की घी संज्ञा हुई है, अतः घी संज्ञक हरि के इकार को के स्थान पर, घी संज्ञक हरि के इकार के स्थान पर प्रस्तुत सूत्र द्वारा आकार होता है तथा घी के स्थान पर जो घी प्रत्यय है, घी का प्रत्यय का बचा हुआ जो ई है, तो उस ई के स्थान पर औत अर्थात औ, औ आदेश होता है। तो इस प्रकार रूप बनता है। हरि का जो ई था उसके स्थान पर हो गया अ, आकार हो गया है ना, और उसके परे जो घी है, घी का जो ई है, उस ई के स्थान पर हुआ औ। तो हर हलंत था, ई लग, ई के स्थान पर अ हुआ तो र में अ मिल गया तो हर पूरा बन गया। तो इस प्रकार हर प्लस औ रूप बना और फिर वृद्धि एकादेश अ प्लस औ के स्थान पर औ होकर हर में र हलंत हो गया और औ हुआ, मिलाने पर हर रूप सिद्ध हुआ। तो इतना तो हमें अच्छ गे की व्याख्या में लिखना है। उसके बाद अब आप हरऊ शब्द की पूरी सिद्धि सुन लीजिए। हरऊ सप्तमी एक वचन हरि में, कोष्टक में इसका अर्थ लिख दीजिए। हरि शब्द की अर्थवत धातु प्रत्यय प्रातिपदिकम से प्रातिपदिक संज्ञा सौजत समोट सूत्र के द्वारा हरि से परे सुआदि इक्कीस प्रत्यय प्राप्त होते हैं। वैक्योर द्विवचनैक वचने सूत्र के द्वारा एकत्व की विवक्षा में सप्तमी एक वचन का घी प्रत्यय लगाने पर हरि प्लस घी रूप बनता है। ल शक्व तद्धिते सूत्र के द्वारा गकार की संज्ञा और तस्य लोप से लोप होकर हरि प्लस ई रूप बनता है। फिर इसके आगे आप लगाएंगे शेषोज्ञ सखी सूत्र के द्वारा हरि की घी संज्ञा। फिर अगला सूत्र लगाएंगे घेर गीति सूत्र से यहाँ हरि को गुणादेश प्राप्त होता है, किंतु अग्रिम सूत्र द्वारा उसका निषेध हो जाता है। फिर नीचे लिखिए अच गेह सूत्र के द्वारा घी संज्ञक हरि के इकार को आकार तथा घी के स्थान पर औत ब्रैकेट में लिखो औ आदेश होता है। इस प्रकार हर में र हलंत अ प्लस औ रूप बनता है। र में अ पूरा मिल गया तो पूरा हर बन जाएगा, बराबर करके लिख दो हर प्लस औ। अब हर में र में अ है, इसके बाद औ है, इसलिए वृद्धि रेची सूत्र के द्वारा अ प्लस औ के स्थान पर वृद्धि एकादेश औ होकर हर में र हलंत लिखो, फिर औ, र में औ मिल गया तो हरौ रूप सिद्ध होता है। वृद्धि रेची सूत्र का ऐसे ही अर्थ सुन लीजिए, अवर्ण से परे एच हो तो वृद्धि एकादेश होता है। हर में र में अ है, इसके परे एच ए ओंग औच औ एच है, इसलिए अ और औ के स्थान पर वृद्धि एकादेश औ होगा तो हर में र हलंत हो गया और औ और मिलाने पर हरौ रूप सिद्ध होता है। अब अगला जो रूप है वह है हरौ, हरियो सप्तमी वचन में और हरीशु सप्तमी। तो हरीशु सप्तमी बहुवचन का रूप है, इसकी भी सिद्धि आप सुन लीजिए। हरि शब्द की अर्थवत धातु प्रत्यय प्रातिपदिकम से प्रातिपदिक संज्ञा, शौच समूह द्वारा हरि से परे सु आदि इक्कीस प्रत्ययों की प्राप्ति, बहुषु बहुवचनम सूत्र द्वारा बहुत्व की विवक्षा में सप्तमी बहुवचन का सुप प्रत्यय लगाने पर हरि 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 प्लस सुप रूप प्राप्त होता है। स्वरूपाणाम एक शेष एक विभक्तों द्वारा दो हरि शब्दों का लोप होने पर हरि प्लस सुप रूप रहता है। तब हलंत्यम सूत्र द्वारा सुप के पकार की इत संज्ञा होकर तस्य लोपा से उसका लोप हो जाता है और हरि प्लस सुरूप रहता है। तब आदेश प्रत्यय सूत्र से, सूत्र के द्वारा इण से परे हरि में ई क्या है, इण प्रत्याहार में आता है, इसलिए इण से परे या आप सीधा लिख सकते हैं आदेश प्रत्यय सूत्र के द्वारा सकार को मूर्धन्य शकार होकर हरि प्लस सु में, सु में जो सकार है उसको मूर्धन्य शकार हुआ तो हरि प्लस शु बराबर हरिशु रूप सिद्ध होता है। अब आप यहाँ देख लीजिए, केवल समझाने के लिए बता रही हूँ कि आदेश प्रत्यय कैसे लागू हो रहा है। इन प्रत्याहार हरि में ई है, वो इन प्रत्याहार में आता है और प्रत्यय का अवयव रूप सकार है, जो सु है ना वो सुप प्रत्यय का अंश है और उसमें जो स है वो प्रत्यय का अवयव है, प्रत्यय का अंश है, इसलिए स के स्थान पर मूर्धन्य स हुआ है। इस प्रकार से यहाँ हमने हरिशु तक पूरी हरि शब्द के सभी रूपों की सिद्धि को हमने समझा है और इसका अच्छी प्रकार से अध्ययन किया है। आज बस इतना ही। प्रिय विद्यार्थियों, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए, S M M A zero four doctor Saroj Mehta, और इस वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।